Hello guys welcome back to my channel तो अभी मैं हूँ अपने स्टूडियो के अंदर और आज पूरे दिन मैं कर रहा था घर पे आराम, क्योंकि आज है संडे और आज ना मेरी क्रिएटिव एक्रेलिक तो आज मेरी एक्रेलिक क्रिएटिव पेंटिंग की क्लास है, जिस पेंटिंग को मैं इसमें बना रहा हूँ तो इसको भी आज कंप्लीट करना है। तो मेरे पास ना कुछ भी मटेरियल नहीं है कि मैं बनाऊँ क्या, क्योंकि अभी इतना टाइम हो चुका है, मेरे पास टाइम नहीं है कि मैं पेंटिंग्स बना के आपको सिखा सकूँ। तो मैं काम करता हूँ, आज एक पेन ड्राइंग करते हैं, मेरी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और हमारी एक अच्छी सी वीडियो भी बन जाएगी। तो चलो जल्दी से स्टार्ट करते हैं।
तो आज जो मैं काम कर रहा हूँ ना, ये मेरे लिए भी एक चैलेंज है, क्योंकि मैं ना फुल फिगर बहुत कम बनाता हूँ। मैं ये नहीं कहूँगा कि मैं बचता हूँ या फिर मैं कामचोर हूँ, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, मैं कामचोर बिल्कुल नहीं हूँ। बस ऐसा हो ना, कुछ मन नहीं करता, क्योंकि मैं पेंटिंग्स में इतना इन्वॉल्व रहता हूँ, है ना, तो उसी में ज़्यादा मेरा जो है दिन भर का जो टाइम है, जो मेरा दिनचर्या है, उसी में निकलती है। तो स्केचिंग वगैरह मैं प्रॉपर ऐसे इतनी बड़ी शीट पे, काफ़ी बड़ी शीट है, ठीक है, छोटी शीट नहीं है ये, लगभग ये एटीन बाई ट्वेंटी फोर की शीट है और इसके ऊपर मैं स्केच कर रहा हूँ। और ये मेरे हाथ में मैंने एक बॉल पेन पकड़ रखा है। तो पहले आप देखो, मैंने पहले कैसे एक स्ट्रक्चर ले लिया है ना पूरी बॉडी का, कुछ लाइंस डाल के, और फिर धीरे धीरे अब उसको जो है डिटेल में लेके जा रहा हूँ। तो मैं कह सकता हूँ कि हाँ, ये प्रैक्टिस का हिस्सा है, ठीक है। मैं एक टाइम पे मैं आप लोगों से ना एक बात शेयर करना चाहता हूँ। जब मैं ऐसे काम करता था ना कॉलेज टाइम पे, मेरे को ना इतना गुस्सा आता था, मैं सोचता था यार ये सब मैं क्यों कर रहा हूँ, ये तो बिकेगा भी नहीं है ना, मैं खामखा अपना पेपर ख़राब कर रहा हूँ, इतना महंगा मेरा पेपर आया है, ये पेन ख़राब कर रहा हूँ। मतलब मैं, मेरी एक्चुअल में वाली फीलिंग थी, ठीक है। स्टार्टिंग में मैं सोचता था कि ऐसा नहीं कि मेरे को आर्ट से प्यार नहीं था, बस मैं महंगे मटेरियल लेके इस तरीके की स्केचिंग करने से डरता था। ऐसा नहीं कि ये वाला जो मटेरियल है बहुत महंगा है, बट उस टाइम मेरे लिए यही बहुत महंगा हुआ करता था। ओके, तो कुछ ऐसी कैफियत थी उस टाइम पे मेरी। <laughs> आज मुझे पता लगता है कि वो सब काम करना मेरे लिए कितना इंपॉर्टेंट था, और जो कि मैंने किया भी, ठीक है। क्योंकि यार देखो, आप कितनी कोशिश कर लो, आप जितनी कोशिश करोगे ना वो सब कम पड़ जाएगी। आप लोग देखते हो कि मैं लगातार काम करता रहता हूँ, और मैं जहाँ तक जानता हूँ ना, ये जितने भी कुछ काम है ये सब कुछ एक टाइम पे कम पड़ जाएगा, चाहे आप कितना ही काम कर लो, एक टाइम पे आपको ये लगेगा कि यार कुछ भी नहीं करा है काम, ठीक है। मेरे को तो, मेरे को ऐसा लगता है सीरियसली, मेरे को, मेरे साथ में ऐसी एक हालत है कि मैं कितना ही काम करूँ, मुझे लगता है यार कि अभी और कर सकता था, अभी और कर सकता था। तो ऐसे ही चल रहा है लाइफ, ठीक है। और ये सब जो स्केचिंग वगैरह है बहुत इंपॉर्टेंट है हमें, जो हम फाइनल काम करते हैं और जो हम ये काम कर रहे हैं, इन दोनों में कोई फ़र्क नहीं है। ये बेस है जो मैं फाइनल पेंटिंग करता हूँ, तो जो बेस है ना वो यही है। तो आज के लिए मुझे लगता है हमारा जो स्केच है ये कंप्लीट हो चुका है, और मुझे लगता है मैंने कुछ ना कुछ तो नया इससे सीखा होगा, और आई होप आपने भी कुछ इससे नया सीखा होगा।
तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching and bye.